कुछ लड़ाइयों का अंत नहीं होता, हम ऐसी ही एक लड़ाई दिखा रहे हैं आपको। जमशेदपुर पूर्वी विधायक सरयू राय ने एक के बाद एक तीन ट्वीट से सियासी पारा को चढ़ा दिया है। इन ट्वीट्स के जरिए सरयू के निशाने पर एक बार फिर रघुवर दास है। रघुवर दास पर उन्होंने इस बार किस तरह के आरोप लगाए, आइए देखते हैं।
पूर्व BJP नेता, झारखंड सरकार के पूर्व मंत्री और अब जमशेदपुर पूर्वी से विधायक सरयू राय ने रघुवर दास पर ट्वीट बम मारा है। एक के बाद एक ट्वीट से सरयू राय ने झारखंड के ठंडे मौसम में सियासी पारा चढ़ा दिया। 3 जनवरी को दोपहर तीन बजकर चौंतीस मिनट पर सरयू राय का पहला ट्वीट आया। उन्होंने लिखा कि BJP अध्यक्ष Amit Shah विगत 5 वर्षों में झारखंड के विकास की असलियत पता करें, तब इस बारे में मीडिया में बोलें। इन दिनों यहां केवल विकास कार्यक्रमों को लागू करने में ही भ्रष्टाचार नहीं हुआ, बल्कि भ्रष्टाचार करने की नीयत से ही विकास कार्यक्रम चलाए गए हैं। अपने लोगों से ही पूछ लें। इसके ठीक 11 मिनट बाद तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर सरयू राय ने दूसरा ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि क्या माननीय Amit Shah जी को पता नहीं था कि झारखंड सरकार के 30 विभागों में से उनके लाडले मुख्यमंत्री रघुवर दास ने 16 विभाग अपने पास रखा था, जिनमें बड़े और मलाईदार कहे जाने वाले सभी विभाग शामिल थे। उन्होंने संविधान को ताक पर रखकर 11 में से एक मंत्री का पद 5 वर्ष तक खाली रखा। क्यों? इसके बाद सरयू राय का तीसरा ट्वीट चार बजकर चार मिनट पर आया। उन्होंने लिखा, माननीय Amit Shah को खुलासा करना चाहिए कि विगत 5 वर्षों तक सरकार और संगठन के खस्ताहाल के बारे में उन्हें कौन गुमराह करते रहा और मुझे नुकसान पहुंचाने के षड्यंत्र में BJP को गर्त में पहुंचा दिया। 2009 में भी ऐसा ही हुआ था, तब तो सबक नहीं लिया, अब तो चेतिए। ये 3 ट्वीट जिनमें BJP के लिए नसीहत भी है और रघुवर दास के लिए चेतावनी भी। इन ट्वीट्स में संबोधित भले Amit Shah को किया गया है, पर यह संबोधन पूरे BJP के लिए है। इन ट्वीट से सरयू राय ने यह भी जता दिया कि विधायक बन जाने के बाद मामला शांत नहीं हुआ है, उनकी जंग अभी जारी है, अभी बाकी है। Bureau report, News11 Bharat.
तो एक जंग जारी है, लेकिन अब इस जंग के पीछे बैकग्राउंड क्या है उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा हम कर लें। दरअसल Amit Shah ने एक टेली इंटरव्यू में, टेलीविजन के इंटरव्यू में ये कहा था कि भले ही हम झारखंड हार गए हो, लेकिन रघुवर सरकार ने विकास के कई काम किए हैं, ये उनका अभी भी मानना है, ये उन्होंने किसी इंटरव्यू में कहा। और उसी का रिएक्शन आपने देखा जो ट्विटर पर ट्वीट किया है सरयू राय जी ने। अब बड़ा सवाल, उन्होंने कई आरोप लगाए, लेकिन दिलचस्प पहलू यह है इसमें कि इन तमाम आरोपों के होने के बावजूद सरयू राय खुद पांच साल तक मंत्री बने रहे। तो आ, उन्होंने तब वो आवाज क्यों नहीं उठाए ये पता नहीं है, वो मंत्री पद पर क्यों बने रहे ये पता नहीं है। कैबिनेट से उन्होंने दूरी बनाकर रखी ये सही बात है, लेकिन अपने मंत्री पद के प्रति उन्होंने अपना मोह नहीं त्यागा, ये भी एक सच्चाई है। चर्चा करेंगे, हमारे साथ राजेश हैं जो भारतीय जनता पार्टी की बीट देखते हैं और शाहनवाज अख्तर हमारे साथ मौजूद रहेंगे, दोनों से हम बातचीत करेंगे। पहले राजेश के पास चलते हैं। राजेश, जो Amit Shah कह रहे हैं कि विकास के बड़े काम हुए, उनका अभी भी ये मानना है और रघुवर सरकार ने अच्छे काम किए, उनका ये मानना है। क्या BJP अभी भी ऑफिशियली इसी लाइन पर काम करेगी कि वो सब सब कुछ ठीक था, ये अलग बात है कि वो चुनाव हार गए?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता और कार्यकर्ता इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि काम नहीं हुआ है। पाँच साल की एक मुश्त सरकार जो चली और नॉन स्टॉपेज सरकार, काम तो हुआ ही है, इससे कोई दूसरा भी लोग इनकार नहीं कर सकता, BJP के लोग क्या नहीं।
हम्म
लेकिन काम की बदौलत ही चुनाव जीते जाते हैं, ऐसा नहीं होता। ठीक है, विकास के काम होने चाहिए और करना भी चाहिए, सरकार का काम ही है, जनता ने उन्हें जनादेश दिया है तो ये काम करने के लिए है। लेकिन सियासत में कई चीज़ें होती है, पार्टी के विद इन पार्टी और आउटसाइड पार्टी। तो ये जब चुनाव होते हैं तो सियासत ही तेज होती है, काम जो है वो गिनाने के लिए होते हैं कि ये काम हुआ, ये वो काम हुआ, ये ऐसे काम किया गया, ये सड़कें बनी, ये नहर बने, ये आ, लोगों के लिए जन कल्याणकारी काम किए गए।
हम्म
BJP के जो अभी भी नेता कार्यकर्ता है वो इसी लाइन पर आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि पार्टी में एक अनुशासन का बड़ा स्कोप है। आप जानते हैं कि इसको तोड़ के कोई आगे नहीं बढ़ सकता है, यानी अगर अनुशासनहीनता का कोई प्रदर्शन करता है तो उस पर कार्रवाई हो जाती है।
हम्म।
तो पार्टी के नेता और कार्यकर्ता ये मान के चल रहे हैं कि कुछ एक कारण रहे जिस कारण से हार हुई है। BJP के पाँच महीने के पहले BJP के पक्ष में बड़ा माहौल था, लेकिन पाँच महीने में जो चीज़ें बदली हैं वो बहुत ड्रास्टिक चेंज है। उनमें से एक कहा जाता है कि आंसू के साथ जो गठबंधन टूटा, ये एक बड़ा सेटबैक था और ये हार का एक बड़ा कारण है।
हम्म। हम्म।
और पॉलिटिकल एनालिस्ट कहते हैं कि जो वोटों का बंटवारा हुआ,
लेकिन आप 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 चाहे जो भी एनालिसिस करें, पॉलिटिकल एनालिसिस्ट जो भी करें, लेकिन सरयू राय तो कह रहे हैं कि साहब उनको गर्त में ढकेलने के कारण पार्टी गर्त में चली गई, उनको नीचा दिखाने के कारण दिखाने की कोशिश हुई और इसलिए पार्टी गर्त में चली गई। इससे पार्टी सहमत है या नहीं?
नहीं नहीं गंगेश जी, हमें उसी बात पे आ रहा था कि काम करने से कहीं कोई ये नहीं है, काम हुआ है इसमें कोई शक नहीं, लेकिन जो सियासत जब चुनावी माहौल बनता है तो क्या-क्या चीजें होती हैं, कोई कोई विषय ऐसा महत्वपूर्ण हो जाता है जो कि काफी घातक भी होता है या काफी लाभ कर जाता है।
हम्म। हम्म।
आप देखें कि जिस प्रकार से व्यक्तिगत एक कहे कि दुश्मनी के कारण रघुवर दास और सरयू राय में जो जंग चली, और सरयू राय ने ऐसा नहीं है कि रघुवर दास को चैन से रहने दिया, वो हमेशा अपनी बातों को लेकर विभिन्न माध्यमों से, चाहे वो पत्र लिखे चाहे मिलकर बात करें, सरकार की कार्यशैली पर हर सवाल खड़ा करते रहे और ये सिलसिला काफी समय से होते रहा। और जब उनसे मीडिया के लोग पूछते थे, हम लोग पूछते थे कि आप मंत्री पद क्यों पर बरकरार हैं, तो उन्होंने कहा कि मुझे ऊपर से कहा गया है कि मंत्री पद नहीं छोड़ना है क्योंकि इसका संदेश बुरा जाएगा, इसलिए आला कमान के निर्देश पर वो मंत्री बने हुए हैं। लेकिन आप देखें कि जब व्यक्तिगत दुश्मनी हो जाती है तो छोटे बड़े सभी जो कमियां हैं या जो उनके नुक्स हैं निकाले जाते हैं, और जिस प्रकार से उनका टिकट होल्ड किया गया और इससे स्पष्ट हो गया कि रघुवर दास ही उन्हें टिकट से वंचित करवा रहे हैं। तो ये जो सियासत की जो रंग का जो रंग था वो व्यक्तिगत दुश्मनी में बदल गया। ठीक है, पार्टी के अंदर भी खींचतान होती है, इसलिए कहा जाता है किसी भी दल में कई गुट होते हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश इकाई में भी कई गुट हैं और ये अक्सर चर्चा होती रहती है, लेकिन यहाँ पर व्यक्तिगत दुश्मनी एक तरह से हो गई। अब सवाल ये उठता है कि इसका खामियाजा पार्टी को तो उठाना ही पड़ा और सरकार बेदखल हो गई। जनता की नज़रों में सरयू राय का टिकट काटा जाना का संदेश बड़ा खराब गया। और भी कुछ कारण है, लोग कहते हैं पार्टी के नेता कार्यकर्ता दबी जुबान से ये कहते हैं कि रघुवर दास जो पार्टी के नेता कार्यकर्ताओं के साथ समन्वय बनाकर नहीं चलते थे और वो एक तरह से गिल्ड थे, एक किलेबंदी में रहते थे और कुछ एक सलाहकारों और उनके पसंदीदा लोगों के बीच रहते थे और एक कन कन्वे नहीं हो पाता था संदेश की जमीनी हकीकत क्या है, लोग से मिलते नहीं थे।
हम्म। चलिए
ये एक कारण भी थे जो पार्टी की इतनी बड़ी हार हुई। सरयू राय तो एक बड़ा फैक्टर है ही।
चलिए एक बार शाहनवाज के पास चलेंगे। शाहनवाज, जो ट्विटर के जरिए आरोप लगाए हैं सरयू राय ने, उसमें एक तरह से Amit Shah को भी उन्होंने लपेटे में लिया है और ये कहा है कि उनको पहले वास्तविक जानकारी होनी चाहिए, वो सिर्फ रघुवर दास की फीडिंग पर जो उनको फीड किया गया उसके आधार पर बयान दे रहे हैं जो कि गलत है। तो आ, ये मान के चला जाए, हालांकि जो उनका स्टैंड है, पॉलिटिकल स्टैंड है, अब सबको पता है कि वो एंटी BJP है और अब जो कुछ भी बात करेंगे वो पार्टी के खिलाफ ही करेंगे, लेकिन चूंकि वो उस सरकार के मंत्री थे जिस सरकार की बात हो रही है और उसमें मंत्री रहने के बावजूद वो आरोप लगाते हैं तो मामला थोड़ा गंभीर हो जाता है। तो उनके आरोपों को किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, सरयू राय प्रकरण जो इस पर पिछले चुनाव में घटित हुआ यहाँ पर झारखंड में, ये अपने आप में इसने कई कई मिथक तोड़ दिए हैं। एक मिथक तो ये होता है कि जो सिटिंग सीएम होता है वो उसको चुनाव नहीं हराया जा सकता, बहुत मुश्किल होता है और कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं था।
हम्म।
इवन के मेरे अंदर भी ये कंप्लीट वो नहीं था, अजम्पशंस के आधार पर लोग कहते थे तो मैं उनको मना कर देता था कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, लोग ठीक है नाराज़ होंगे लेकिन कोई सीएम को क्यों हराएगा। सीएम का कंस्टिट्यूएंसी में, सीएम के कंस्टिट्यूएंसी का मेंबर होना अपने आप में गर्व की बात थी। एक मिथक तो सरजू राय ने तोड़ा।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि सरजू राय ने बोल के बाकायदा चैलेंज करके, हालांकि वो वेट कर सकते थे, भारतीय जनता पार्टी के स्टैंड क्लियर हो जाता उसके पहले ही उन्होंने अपना समझ लिया था, उनका जो, उनकी जो सोच थी, उनका जो आकलन था वो भी सच था कि अब भारतीय जनता पार्टी उनसे पीछा छुड़ाना चाहती है, तो वो भी अपनी अस्तित्व की आखिरी लड़ाई लड़ रहे थे।
हम्म। हम्म।
और उन्होंने देखिए, एक बहुत मशहूर वाक्य है कि जो, जो बलशाली होता है आज के डेट में, ठीक है, उन्होंने एक बहुत बड़े बलवान को हराया है, बलवान को हराने वाले की बात को ही कुछ वजन भी मिलता है सोसाइटी में, इसलिए आज उन्होंने भी जो ट्वीट अगर वो पहले करते तो इस ट्वीट, ट्वीट को बचकाना कह सकते थे, क्योंकि ये ट्वीट कर रहे हैं संबोधित Amit Shah जी को, ये राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं विश्व की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के, लेकिन आज की डेट में ट्वीट कर रहे हैं तो चर्चा हो रही है इस बात की।
हम्म।
इसका मतलब ये कि बात बराबरी की हो गई, क्योंकि ये एक बार पहले भी आपने कहा कि मंत्री पद क्यों छोड़ा नहीं, तो मुझे जहाँ तक जानकारी एक बार वो इस्तीफा देने के लिए गए हुए थे और खुद उन्हीं Amit Shah ने उनको इस्तीफा ना देकर कुछ दिन इंतजार करने की एक बात कही थी और फिर चुनाव में चले गए थे। तो सरजू राय अक्सर चेताते रहते हैं, सरजू राय अक्सर चिट्ठियां लिखते रहते हैं। अब जो वो कह रहे हैं ये एक बहुत बड़ा सवाल छुपा हुआ इसमें इसलिए है कि, कि एक मंत्री नहीं बनाया उन्होंने, हमेशा ग्यारह मंत्री के सहारे ही चार पूरा पांच साल का कार्यकाल खींच लिया।
हम्म। हम्म।
दूसरा, दूसरा पॉइंट अब आउट ये करना चाह रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं कि रघुवर दास हारने के बावजूद ये परसेप्शन लोगों के बीच में अभी भी कायम करने में कामयाब है कि उन्होंने भ्रष्टाचार नहीं किया। ठीक है, हार गए, उन्होंने जो कुछ काम किया वो उनके लोगों ने नकार दिया या उनको हरा दिया गया हो, लेकिन रघुवर दास की ईमानदारी पर आज भी किसी को संदेह नहीं हो रहा है, तो उसको इंगित करके बता रहे हैं कि आखिर ये मलाईदार इतने सारे ग्यारह बारह विभाग या सोलह विभाग है, वो मुख्यमंत्री ने क्यों रखे, फिर एक मंत्री क्यों नहीं और बनाया।
हम्म।
ये सारे सवाल अब इस बात पर को भी वो इंगित कर रहे हैं कि वो ईमानदार नहीं है कथित तौर।
मतलब साफ है कि जो रघुवर दास को विधानसभा में आने से तो उन्होंने रोका ही, अब उनकी छवि पर हमला है। और ये चूंकि उनकी छवि ऐसी है कि उनको लोग ईमानदार मानते हैं, ये मानते हैं कि उन्होंने काम किया, विकास की भी एक बात उनकी मान ली जाती है। लेकिन अब जो वो कहना चाह रहे हैं, सरयू राय का जो भी आरोप है वो ये है कि उन्होंने ये कहा कि कुछ कार्य योजनाएं इसलिए बनाई गई कि उसमें भ्रष्टाचार हो, तो ये ये अब जो आप कह रहे हैं वो उसी तर्ज पर है कि किसी भी तरह से उनकी छवि को धूमिल करने की एक कोशिश है। ये कितना सही है और ये आरोप कितने सही है, इस पर एक बार हम फिर बातचीत करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं कि क्या सरयू राय अब चुनाव जीतने के बाद अभी भी रघुवर दास, पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास की छवि को टार्निश करना चाहते हैं, उनकी छवि को धूमिल करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी भी उनके टारगेट पर रघुवर दास बने हुए हैं, ये जंग जारी है। राजेश हमारे साथ मौजूद हैं। राजेश, दो बातें होती हैं और ये हम शाहनवाज से भी पूछेंगे इस पर। एक तो ये होता है कि जब आप जीत जाते हैं तो आपसे सौम्यता की उम्मीद की जाती है, तब फिर अगर आप जो प्रतिद्वंदी पर निशाना लगाते हैं या कोशिश करते हैं टार्निश करने की, उसे उस पर निशाना साधने की, तो आप उसके प्रति सहानुभूति की एक लहर पैदा करते हैं, उसके प्रति सहानुभूति पैदा करते हैं सोसाइटी में। अब चूंकि वो उनका जो भी आरोप है, शाहनवाज बिल का कैलकुलेशन सही है, ये आरोप सिर्फ इस बात को लेकर है कि रघुवर दास ने भ्रष्टाचार किया, ये साबित करने की वो कोशिश कर रहे हैं। इस कोशिश से फायदा किसको, नुकसान किसको होगा?
देखिए, इसमें कई चीज़ें हैं। देखिए, आप अगर पहले की बातों को ध्यान रखें, सरयू राय कई बार लिखित रूप से कहा है कि कुछ चीज़ें ऐसी हुई है कि जिसको हम नहीं बता सकते मीडिया में, लेकिन प्रधानमंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष को उन्होंने पत्र के माध्यम से दिया है। भ्रष्टाचार के मामले सीधे तौर पर जैसे देखें तो वो सा, साबित नहीं होते, लेकिन कई ऐसे काम होते हैं जो उपकृत करने के लिए भी होते हैं। सरयू राय का ये आरोप लगा था कि कुछ काम को नियमावली को दरकिनार करके करवाए गए और जो काम नहीं होना चाहिए था, जिस पर इतना खर्च नहीं होना चाहिए था, उतने खर्च किए गए और जिसका आउटकम कम मिला। देखिए, अभी जो लड़ाई चल रही है ना, ये बातें पुरानी है लेकिन टारगेट नए हैं। वो ये है कि रघुवर दास चूंकि अब कहीं के रहे नहीं, ना विधायक हैं ना वो राज्य के मुख्यमंत्री, सत्ता ही चली गई, तो अब कुछ बातें सांगठनिक स्तर पर होने वाली है, जैसे प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव होना है या नेता प्रतिपक्ष का होना है, कि सभी लोगों के अपने अपने गुट होते हैं और पर्सनल अटैक के माध्यम से वो एक मैसेज राष्ट्रीय स्तर पर देना चाहते हैं कि इनकी बातों को ना माना जाए, इन्होंने इस प्रकार से काम किए हैं जिससे पार्टी के का हश्र ये हुआ है। और दूसरी बात, उन्होंने Amit Shah को भी टारगेट किया है कि मैंने जो आपको पत्र के माध्यम से मिलकर भी जो भी बातें कही थी और जिस कारण से आज ये पार्टी की हालत हुई है उसको नहीं माना है, जिस कारण से ये बातें आज जो स्थिति पार्टी की बनी है, सत्ता हाथ से चली गई BJP के, ये भी आप भी कम दोषी नहीं है। तो प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से दोनों को टारगेट किया गया है और यही नई बात है इस ट्वीट में। और जहां तक भ्रष्टाचार मुक्त शासन देने की बात पिछली सरकार के द्वारा है, तो उस पर उन्होंने कई बार इस संबंध में कहा है कि ऐसे ऐसे काम हुए हैं जिसकी जांच अगर कराई जाएगी तो निश्चित रूप से इस पर बड़ी कार्रवाई हो सकती है। उन्होंने पिछले कई उदाहरणों का हवाला भी दिया कि मैंने ऐसे ऐसे गड़बड़ियों को उजागर किया जिसका परिणाम आज सबके सामने है। तो ये बातें पुरानी थी, लेकिन नए नया ये है कि टारगेट्स नए हैं।
चलिए, मैं टारगेट नए हैं। शाहनवाज हमारे साथ हैं। शाहनवाज, ये अब लक्ष्य क्या है? क्या लक्ष्य अब शिफ्ट है? अब उनको लगता है कि चुनाव संपन्न हो गया, लेकिन रघुवर दास किसी भी तरह से, जैसा उन्होंने पहले कहा था कि दो मुख्यमंत्री जेल में हैं और वो नहीं चाहते कि कोई तीसरा जाए, जेल जा चुके हैं और कोई तीसरा जाए, क्या लक्ष्य अब वहां सिमटता दिख रहा है आपको सरयू राय का?
बिल्कुल, सरजू राय अब अपनी लड़ाई में इतना आगे निकल चुके हैं। हालांकि उन जैसे शांत रहने वाले अमूमन शांत रहते हैं, उनसे किसी को नुकसान होगा ऐसा हम लोगों ने कभी नहीं सोचा था। हालांकि कलम की लड़ाइयाँ उन्होंने बहुत लड़ी हैं, दो दो मुख्यमंत्री देख चुके हैं हम लोग की उनके भेजे हुए।
हम्म।
और कल मैं एक बीबीसी की रिपोर्ट सुन रहा था, शिवानंद तिवारी कह रहे थे कि किन किस तरह से lalu yadav के खिलाफ जब एक ज़माने में उन लोगों ने चारा घोटाले के आरोप गठन के लिए पेपर्स वगैरह में शुरुआत किए थे, तो सरजू राय वहाँ भी पेश पेश थे और वो फिर अंजाम क्या हुआ आप जानते ही हैं। उसके बाद फिर मधु कोड़ा लूट राज के नाम से उन्होंने किताब भी लिखी है, वो पूरी कहानी उसमें है कि कैसे कैसे वहाँ हुआ।
हम्म।
तो सरजू राय अगर कुछ करते हैं तो वो उसके अंदर गंभीरता नहीं होगी, ऐसा ऐसा बिल्कुल किसी को नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि वो गोविंदा केन गोविंदाचार्य के शिष्य हैं, जो एक ज़माने में BJP के राष्ट्रीय स्तर के थिंक टैंक हुआ करते थे।
चिंतक हुआ करते थे। हम्म।
और कई बार यहाँ पे मेरी मुलाकात के अंदर गोविंदाचार्य से सरजू राय के ही फार्म हाउस पे हुई है, जहाँ पे उनका एक एनजीओ चलता है। तो उन्होंने गोविंदाचार्य ने कुछ गलतियां की, उनके गुरु ने, इस गलती को सरजू राय ने दोहराया नहीं, बल्कि उन्होंने बाकायदा लोहा लिया और बहुत ही राजनीतिक ढंग से लड़ाई लड़ी और उसका अंजाम आप देख रहे हैं कि उन्होंने एक मुख्यमंत्री को पराजित कर दिया है।
हम्म।
अब जाहिर है उनकी बातों को गंभीरता से लिया जाना ही चाहिए। अब जब वो ट्वीट वार कर रहे हैं, अभी शांति दो, दो चार दिनों से कुछ अगर फोकस नहीं मिल रहा है तो ट्वीट कर दिया उन्होंने। अब लीजिए, अब अगली बात आप सोच सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे मामले उनके पास हैं कि अक्सर वो कहते रहे हैं कि बहुत सारे कागजात, बहुत सारे पत्र, बहुत सारी चिट्ठियां, बहुत सारे सबूत हैं उनके पास।
चलिए, बिल्कुल बिल्कुल, मतलब यह है कि सियासत अभी रघुवर दास के इर्द गिर्द घूमती रहेगी अगर सरयू राय इस तरह से आरोप लगाते रहेंगे। हम उम्मीद करते हैं ये दोनों ज, जिस भी तरह के आरोप प्रत्यारोप का दौर है एक निश्चित मुकाम तक पहुंचे। बहुत धन्यवाद शाहनवाज आपका, बहुत धन्यवाद राजेश आपका इस चर्चा में बने रहने के लिए। आरोपों प्रत्यारोपों का दौर कहां जाकर ठहरता है इसका इंतजार आपको भी और हमें भी। फिलहाल आज इतना ही, इजाजत है, नमस्कार।
News11 सच है तो दिखे।